Hello friends, welcome back to Gargi classes. Date आज की 13 November 2020 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन पेज से आर्टिकल्स जो अभी हम डिस्कस करेंगे। पहला आर्टिकल है that is that is what is a technical recession. Technical recession क्या होता है, रिसेशन क्या होता है, रिसेशनरी ट्रेंड क्या होता है या रिसेशनरी फेज क्या होता है वो जानेंगे। फिर टेक्निकल रिसेशन क्या है उसके बारे में देख लेंगे। ठीक है, थोड़ा सा आइडिया यहाँ से लेंगे। What has changed in land laws for Jammu and Kashmir. अभी जो 26 अक्टूबर को लैंड लॉज में चेंजेस लाए गए हैं होम मिनिस्ट्री के द्वारा, तो उसका क्या असर है, क्या इफेक्ट है और कौन-कौन से एक्ट्स हैं जिनमें अमेंडमेंट किए गए हैं जम्मू कश्मीर में। क्योंकि आपको जैसे कि पता है फिफ्थ ऑफ अगस्त nine two thousand nineteen को जम्मू कश्मीर का स्पेशल स्टेटस जो था वो रिवॉक कर दिया गया था। आर्टिकल थ्री थ्री सेवेंटी जो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, जिसमें जम्मू एंड कश्मीर को स्पेशल स्टेटस दिया हुआ था, उसको इनएक्टिवेट कर दिया गया। तो उसके बाद में ये कहीं ना कहीं यूटी में कन्वर्ट कर दिया गया था जम्मू एंड कश्मीर को। Jammu and Kashmir reorganisation act के बेसिस पे दो यूटीज़ में डिवीज़न कर दिया गया था, एक Jammu and Kashmir, another is Ladakh. तो जम्मू एंड कश्मीर से रिलेटेड ये आर्टिकल है, देखेंगे। ये आर्टिकल बिल्कुल काम का नहीं है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं डिस्कशन। सबसे पहले जानते हैं what is a technical recession. अभी आप देखोगे लेटेस्ट मंथली बुलेटिन डिक्लेयर किया गया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा नवंबर मंथ के लिए, जिसमें आप देखोगे एक चैप्टर है पर्टिकुलर, उस चैप्टर में लिखा हुआ है state of the economy, economy की स्टेट क्या है उसके बारे में। ये जो आइडिया है ना मंथली बेसिस पे एक स्नैपशॉट देने का, ये इंडिया में इकोनॉमिक हेल्थ के बारे में बताने के लिए कुछ इंडिकेटर्स को पिक किया जाता है। इससे क्या होता है कि एक पूरी एक इमेज आ पाती है हमारे सामने कि हमारी इकोनॉमी अभी करंटली क्या फेज से गुजर रही है। तो आप देखोगे इस तरीके के बुलेटिन्स की शुरुआत हो गई थी जनवरी 1947 से, फिर उसके बाद में इसको एक इंटरप्टेड वे में बंद कर दिया गया था 1995 में, और अभी तक वो बंद ही था। अब देख सकते हो कि ये जो बुलेटिन है मंथली बेसिस पे जो बुलेटिन है उसको आरबीआई ने रिवाइव किया है। ये चीज़ इस बुलेटिन में ही बताई गई है। तो नवंबर मंथ में ये आया है, इससे पहले हमने कभी सुना भी नहीं है इस बारे में, आप, आपको ध्यान होगा। बाकी ये कब से शुरू है? इंडिपेंडेंस के टाइम से, बट वही चीज़ है 1995 में इसको एक तरीके से रोक दिया गया था। इसके अलावा आप देखोगे इस एक्सरसाइज के अलावा आरबीआई जो है अब स्टार्ट कर चुकी है now casting के एक पर्सपेक्टिव को लेकर के, जिसमें प्रेजेंट सिचुएशन को और near future status of economy को के बारे में प्रेडिक्शन लगाई जाती है। ठीक है, कि अभी क्या चल रहा है और आने वाले टाइम पे क्या हो रहा है। तो अभी न्यू कास्ट जो शुरू की गई है ना, ये जो बुलेटिन शुरू हुआ है, इसके बेसिस पे ये प्रेडिक्ट किया गया कि इंडियन इकोनॉमी जो है वो सेकंड क्वार्टर, that means अभी जो करंट फाइनेंशियल ईयर चल रहा है 2020-21, ठीक है, जिसका जुलाई अगस्त सितंबर का जो फाइन क्वार्टर है वो 8.6% से कॉन्ट्रैक्ट करेगा। बट आप देखोगे जो फर्स्ट क्वार्टर था ना इस एनुअल, इस पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर का, उसमें आप देखोगे अप्रैल मई जून वाला जो मंथ है उसमें कॉन्ट्रैक्शन कितना रजिस्टर किया था जीडीपी ने, 23.9%। तो उसके कंपैरिजन में क्वार्टर टू जो है वो अपने आप में बहुत क्रूशियल है। और आप देख सकते हो कुछ ना कुछ यहाँ पर लो एक as compare to first quarter कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत कम कॉन्ट्रैक्शन देखा जाएगा, बट फिर भी कॉन्ट्रैक्शन है। और इस कॉन्ट्रैक्शन की वजह ही से ही क्या कहा जा रहा है कि इंडियन इकोनॉमी जो है वो टेक्निकल रिसेशन में आ चुकी है। अब टेक्निकल रिसेशन क्या है उसके बारे में हम पूरी डिटेल जानेंगे। और देखोगे ये पहली बार हो रहा है इंडियन हिस्ट्री में अगर हम देखें तो। तो इसके लिए अगर टेक्निकल रिसेशन को हमें समझना है तो हमें दो चीज़ों के बारे में अच्छे से समझना पड़ेगा। एक तो रिसेशन के, के बारे में, एक रिसेशनरी फेज़ के बारे में। देखो सबसे पहले बात करते हैं हम रिसेशनरी फेज़ के बारे में। ये देखो एकदम सिंपल सा प्रोसेस है। सिंपल सा प्रोसेस ये है कि मान लो अगर इकोनॉमी हमारी अच्छा परफॉर्म कर रही है तो इकोनॉमी परफॉर्म करती है तो टॉप पे जाती है जीडीपी की ग्रोथ, और फिर उसके बाद में बुरा, बुरे से बुरा परफॉर्म करती है तो लोवेस्ट चली जाती है। तो ये जो पीक और ये यहाँ पे जो आप ट्रफ देख रहे हो, मतलब क्रेस्ट और ट्रफ, इस पूरे साइकिल को आप कहते हो इकोनॉमिक साइकिल। ठीक है, इसके बारे में आपने पढ़ा भी होगा कि किस तरीके से पूरी एक इकोनॉमी परफॉर्म करती है। तो इस पूरे साइकिल को जिसमें ये दोनों फेजेस कंसिडर हो जाते हैं ना, वो कहलाता है बिजनेस साइकिल। और ये हो सकता है एक साल भी हो सकता है या फिर एक दशक के बीच में भी हो सकता है, जब एक इकोनॉमी बहुत शानदार परफॉर्म करती है और जब एक इकोनॉमी बहुत बुरे तरीके से परफॉर्म करती है। ठीक है, तो ये जो साइकिल है ना, एक तरीके से इस साइकिल का ये जो बुरा परफॉर्मेंस वाला फेज है ना, इस फेज को बोला जाता है रिसेशन, रिसेशनरी फेज। अब देखो यहाँ पे इंडियन इकोनॉमी के बारे में बता रहा है, बता रखा है कि 1951 से 2020 तक अगर इंडियन इकोनॉमी के बारे में हम देखें तो देखो जीरो के ऊपर है, बट ये वाला पर्टिकुलर सेगमेंट देखो जिसमें यहाँ नीचे की तरफ भी जा रहा है, तो ये जो नीचे की तरफ जा रहा है इस फेज को बोला जाता है रिसेशनरी साइकिल, रिसेशनरी फेज। इसका मतलब क्या हो गया, अगर जीडीपी ग्रोथ हमारी प्लस में है उस टाइम पे भी अगर इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ थोड़ी डाउन चली जाती है तो उस फेज़ को रिसेशनरी फेज़ कहा जाता है, जो कि एक ईयर में भी हो सकता है या फिर एक दशक के बीच में भी हो सकता है। तो ये चीज़ हम यहाँ से बिल्कुल क्लियर है। That means कि पॉजिटिव टेरिटरी में होने के बावजूद भी रिसेशनरी फेज आ सकता है, जो मैंने अभी आपको समझाया। फिर बात आती है कि रिसेशन और रिसेशनरी फेज में डिफरेंस क्या है। देखो रिसेशन का मतलब तो ये होता है कि जब जीडीपी ग्रोथ रेट है ना, वो आप देख सकते हो वो कहीं ना कहीं डिक्लाइन करे। रिसेशनरी फेज में तो हमने क्या देखा था कि जीडीपी ग्रोथ रेट प्लस में है बट उसकी डिक्लाइनिंग हो रही है पॉजिटिव टेरिटरी में रहते हुए, तब जाके रिसेशनरी फेज आ रहा है। जबकि रिसेशन का मतलब क्या हो गया कि जीडीपी हमेशा कॉन्ट्रैक्ट ही करेगी, that means GDP में डिक्लाइन देखा जाएगा, मतलब माइनस की टेरिटरी, नेगेटिव टेरिटरी में आप रजिस्टर करोगे। तो आप 2020 का यहाँ पर देखो क्या हो रहा है, बिल्कुल डिक्लाइन किया हुआ दिखा रहा है। या फिर आप देखो 1978 वाले फेज़ में देखो, या फिर 1963-66 वाले फेज़ में देखो, तो ये टाइम था रिसेशन का, जब जीडीपी ग्रोथ रेट कॉन्ट्रैक्ट करती है, समझ गए आप। और दूसरा रिसेशनरी फेज़ का मतलब क्या होता है कि ग्रोथ तो है, पॉजिटिव में रजिस्टर कर रहे हो, बट वो डिक्लाइनिंग है, ट्रेंड थोड़ा सा रिड्यूस्ड वे में दिखा रहे हैं। तो इसके लिए यूएसए में national bureau of economic research जो है एनबीईआर, उनके अकॉर्डिंग ये डिफाइन किया जाता है कि रिसेशन आप बोलोगे क्या, तो उनका कहना ये है कि ड्यूरिंग ए रिसेशन एक सिग्निफिकेंट डिक्लाइन देखा जाता है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में, जो कि डिफरेंट इकोनॉमिक मतलब डिफरेंट सेक्टर्स में आपको स्प्रेडेड दिखाई देगी। वो चाहे एक मंथ में देख सकते हो, कुछ महीनों में देख सकते हो, या फिर एक साल में देख सकते हो। तो कहने का मतलब एक सिग्निफिकेंट डिक्लाइन देखा जाता है इकोनॉमी में, ठीक है। तो एनबीईआर के अकॉर्डिंग अगर देखें तो बिजनेस साइकिल की डेटिंग जो मतलब बिजनेस साइकिल डेटिंग कमेटी है, उनके अकॉर्डिंग देखें तो एम्प्लॉयमेंट, कंजम्पशन, इनके अलावा जीडीपी की ग्रोथ रेट, इन पर ध्यान दिया जाता है। इसके अलावा ये देखा जाता है कि कितना गहरा घाव है, डिक्लाइन कितना गहरा है और कौन-कौन से सेक्टर्स में और कितनी डेप्थ तक डिफ्यूज्ड है वो, और ड्यूरेशन टाइम कितना है। That means depth, diffuse, diffusion and duration, ये तीनों चीज़ों को कंसिडर करके फिर बताया जाता है कि रिसेशन कितना घातक है, ठीक है। अब यहाँ पर एग्जांपल दे रहे हैं कि जैसे कि हम अगर यूएसए की इकोनॉमी की बात करें तो यूएसए की इकोनॉमी में रिसेशन कहीं ना कहीं रजिस्टर होना शुरू हो गया था फरवरी 2020 में, जो कि फिर कोविड नाइन्टीन का पेंडेमिक वहाँ पर जो आउटब्रेक हो गया था उसके बाद में और भी ज़्यादा डिक्लाइन करता हुआ देखा जा रहा है। और वो थ्रू आउट इकोनॉमी मतलब यूएसए के पचासों के पचासों स्टेट्स में कहीं ना कहीं देखा जा रहा है एक डिक्लाइनिंग ट्रेंड। तो ये डाउन टर्न जो है ना, ये अपने आप में आप क्लासीफाई कर सकते हो रिसेशन के तौर पे, जो कि अभी पिछले सात आठ या नौ महीनों से लगातार चलता आ रहा है। रिवाइवल का स्कोप अभी दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रहा। तो अब अगर रिसेशन और रिसेशनरी फेज़ है, ये दोनों क्लियर हैं आपके, तो अब देख सकते हैं कि टेक्निकल रिसेशन क्या होता है। देखो, जो हमारे पास में एम्पेरिकल डेटा अवेलेबल है उससे हमने क्या पता किया रिसेशन के बारे में, और इसके बारे में अगर अपन एग्जाम्पल के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो आप देख सकते हो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में कंजम्पशन और अनएम्प्लॉयमेंट अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो दिखाई क्या दे रहा है इंडियन इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से कि जीडीपी जो है ना वो तो पॉसिबली आने वाले टाइम पे कहीं ना कहीं ग्रो करती हुई दिखाई दे रही है, बट अनएम्प्लॉयमेंट है वो अभी भी कहीं ना कहीं डिक्लाइन पे नहीं है, मतलब रोजगार नहीं जनरेट कर पा रही है इंडियन इकोनॉमी, चाहे ग्रोथ हल्की फुल्की रजिस्टर कर पा रही हो। बेसिकली 2008 का अगर सब प्राइम क्राइसिस या फिर ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस की बात करें तो एनबीईआर ने क्या कहा था, यूएसए का जो बोर्ड है उसने, कि भाई 2009 जून आते आते इस रिसेशन का असर जो है यूएसए में ख़त्म हो जाएगा। बट रियलिटी आप देखोगे कि जो नॉन फार्म पेरोल एम्प्लॉयमेंट था, मतलब एग्रीकल्चर के बाहर जो परमानेंट जॉब जो मिलती है, उन जॉब्स की अगर बात की जाए तो अप्रैल 2014 आते आते ये जो रिकवरी थी वो पूरी हो पाई थी, जो कि इस क्राइसिस के पहले जिस लेवल पे चलता था। मैं रिपीट कर रहा हूँ कि आप देखो एनबीईआर ने क्या कहा कि जो ये रिसेशन की वजह से प्रॉब्लम है ना, ये 2009 के जून आते आते ख़त्म हो जाएगी। बट रियलिटी में क्या हुआ कि नॉन फार्म पेरोल एम्प्लॉयमेंट की अगर बात करें तो वहाँ पर जितना 2008 के इस क्राइसिस के पहले एक लेवल था ना नॉन फार्म पेरोल एम्प्लॉयमेंट का, उस लेवल तक पहुंचते पहुंचते अप्रैल 2014 लग गया था, जबकि बोला क्या गया था जून 2009 आते आते आप कवर कर लोगे। तो यहाँ पर आपको समझ में आना चाहिए कि इस पूरे डेटा से हमें कहीं ना कहीं कुछ टेक्निकलिटीज़ पे सवाल उठना शुरू हो जाता है कि किन बेसिस पे हम क-, जो कंसिडरेशन लेते हैं और ये कहते हैं कि भाई रिसेशन तो लगातार जा रहा है और जीडीपी डिक्लाइन करेगी, तो वो टेक्निकलिटीज़ की वजह से कहीं ना कहीं रिसेशन कंटिन्यू बना रहता है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, टेक्निकल रिसेशन। ठीक है कि आपने कैलकुलेशन लगाई, परसेप्शन लगाए कि हाँ भाई एक महीने, दो महीने, पाँच महीने में हमारी इकोनॉमी रिकवर कर जाएगी, बट आपने रियलिटी में जब एक्सपीरियंस किया तब पता पड़ता है कि भाई ये छोटा सा नहीं है, कितने पाँच साल लग गए। 2009 में होने वाली जो चीज़ें थी वो 2014 में जाके कंप्लीट हुई। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि जब हम रिसेशन के बारे में ये कहें कि recession is in progress, number two GDP decline कर रही है और पिछले दो क्वार्टर्स में ये लगातार हमने रजिस्टर किया, जो कि प्रीवियस क्वार्टर में कितनी थी 23.9% और करंट क्वार्टर की कितनी बोल दी माइनस एट पॉइंट थ्री परसेंट का कॉन्ट्रैक्शन। तो इस तरीके से आप देखोगे कि लगातार दो क्वार्टर्स में हमने रिसेशन रजिस्टर किया, वो अपने आप में एक बेंचमार्क बन जाता है, क्योंकि अब आपके पास में इन दोनों क्वार्टर्स के बेसिस पे आप क्या कह रहे हो कि ओवरऑल इंडियन इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्ट करेगी। तो इस तरीके से क्या हो गया, आपने क्या फाइनलाइज कर दिया, दिस इज टेक्निकल रिसेशन, कि हमारे पास में परसेप्शन कुछ और है, कैलकुलेशन कुछ और है और रियलिटी में कुछ और ही दिखाई दे रहा है, और प्रीवियस दो क्वार्टर्स में हमारे पास में ये डेटा हमारे पास में अवेलेबल है। तो यूके हो गया, ब्राज़ील हो गया, अफ्रीकन कंट्रीज़ हो गए, ये चाइना हो गए, ये सारे के सारे कहीं ना कहीं परेशानी का इसका सामना कर रहे हैं। और इंडिया के टेक्निकल रिसेशन की बात करें तो क्या ये अनएक्सपेक्टेड था? जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि प्रॉब्लम की अगर नेचर के बारे में समझे तो, तो पेंडेमिक की वजह से ये सारा कुछ हुआ था और लॉकडाउन जैसे ही मार्च में लगा था तो उस टाइम पे बिल्कुल एक चीज़ आ गई थी इकोनॉमिस्ट के दिमाग में कि भाई इंडियन इकोनॉमी जो है वो अब रिसेशन में आ जाएगी। बट आप देखोगे फैक्ट को कि अब धीरे धीरे हमारी इकोनॉमी एक्सपेक्टेड वे के अंदर धीरे धीरे कॉन्ट्रैक्ट तो कर रही है, अब पर आप देख रहे हो एक और क्वार्टर, अभी जो सेकंड क्वार्टर है उसमें और कॉन्ट्रैक्ट करेगी, बट आप देख सकते हो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत एक स्कोप भी दिखाई दे रहा है। बट ये पॉइंट आता है कि क्या इंडियन इकोनॉमी रिसेशन की तरफ जा रही थी, इसका आइडिया था कि नहीं? ये बिल्कुल था, शुरू में पता था इस बारे में। तो ये रिसेशन कितने टाइम तक चलेगा देखने वाली बात है। तो इसका जवाब ये दिया जाता है कि देखो कोई रिसेशन जो होती है ना वो कुछ क्वार्टर्स से लेके और एक मतलब एक साल के लिए या फिर डेढ़ साल तक के मैक्सिमम रह सकती है। तो अगर कुछ क्वार्टर्स तक रहे तब तक तो रिसेशन है, बट वो रिसेशन एक साल में कन्वर्ट हो जाए लगातार तो उसको डिप्रेशन बोल दिया जाता है। अब डिप्रेशन का अगर सिनेरियो देखें तो 1930 में जो ग्रेट डिप्रेशन देखा गया था यूएसए में, स्पेसिफिकली वेस्टर्न कंट्रीज़ में, वो ऐसा अभी तक आया नहीं है। तो कोविड नाइन्टीन को अगर जितना टैकल कर लिया जाएगा उतना ही रिसेशन को टैकल कर लिया जाएगा। तो रिसेशन is equals to इस टाइम पे कोविड नाइन्टीन है, क्योंकि हर एक इकोनॉमिक एक्टिविटी पे इम्पैक्ट किसका जा रहा है, कोविड नाइन्टीन। जैसे कि आपको पता होगा कि यूरोप में सेकेंड वेव आ चुकी है कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन की, तो उसकी वजह से कहीं ना कहीं पार्शियल या फिर जैसे पार्शियल या फिर फुली लॉकडाउन अप्लाई करना शुरू कर दिया है। तो हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमन जी ने, उन्होंने तो एक आशा व्यक्त की है कि इंडिया जो है वो रिसेशन से जल्दी निकल चुका है, पहले भी निकल चुका है ऑलरेडी, और हम पॉजिटिव ग्रोथ रजिस्टर करेंगे अब करंट जो क्वार्टर चल रहा है उसमें। तो इन शॉर्ट बात यह है कि टेक्निकल रिसेशन का मतलब क्या होता है ये हमने समझा, रिसेशन का मतलब हमने समझा, और रिसेशनरी फेज का मतलब हमने समझा। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है what has changed in land laws for Jammu and Kashmir. अभी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने 26 अक्टूबर को ऑर्डर डिक्लेयर किया था जिसमें इंटर 14 कानूनों में वहाँ के लैंड से रिलेटेड कानून थे उन्हों उनमें अमेंडमेंट किया है और 12 दूसरे कानून को रिपील कर दिया। टोटल कितने 26 लॉज हो गए जिनमें चेंजेस किए गए हैं, जिनमें 12 बिल्कुल बाहर और 14 को अमेंड कर दिया गया है। तो इनमें पांच मेजर लॉज हैं, वो पांच मेजर लॉज के बारे में बता देता हूँ कौन कौन से हैं। Number one J and K development act, J and K land revenue act 1996, then agrarian reform act 1976 और J and K land grants act 1960। अब इनमें सबसे इंपॉर्टेंट या मोस्ट सिग्निफिकेंट चेंज देखें तो Jammu and Kashmir development act 1970 में किया गया है, जिसमें परमानेंट रेजिडेंट जो टर्म थी ना उसको परमानेंटली एलिमिनेट कर दिया गया है कि परमानेंट रेजिडेंट की कोई यहाँ पर सिग्निफिकेंस अब नहीं रही है। जैसा कि आपको पता है क्योंकि 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर का जो स्पेशल स्टेटस दिया हुआ था आर्टिकल 370 में और आर्टिकल 35 ए के बेसिस पे वो रिवोक कर लिया गया था, वो अब है नहीं। तो परमानेंट रेजिडेंट वाला जो इशू था ना आर्टिकल 35 वाला, वो 35 ए वाला वो अब रिमूव्ड है, ठीक है। अब इसमें क्या कहा जा रहा है कि स्ट्रेटेजिक एरिया की बात की गई है। एक तो ये देखो कुछ बेसिक चीज़ें हैं हमारे बिल्कुल काम की नहीं है, बता रहा हूँ मैं आपको, क्योंकि अगर आप जम्मू कश्मीर के बारे में बात करो तो एक हो सकता है, पर हाँ सब्सटैंशिएट करने के लिए शायद मुझे लगता नहीं इतनी इन डेप्थ चीज़ें काम आएगी, क्योंकि ये पर्टिकुलर स्टेट के लिए है। पर हाँ जम्मू कश्मीर अपने आप में हाईलाइटेड एक की एरिया है, तो वहाँ के बारे में थोड़ा जानना भी ज़रूरी है। तो हमने देखा एक तो परमानेंट रेजिडेंट वाला जो स्कोप था वो हटा दिया। दूसरा आप देखोगे कि लैंड से रिलेटेड जो कुछ भी था उसमें एक स्ट्रेटेजिक एरिया को डिफाइन किया गया है नए अमेंडेड एक्ट में। ये बताया गया है कि सेक्शन थ्री के अंडर में अगर कोई भी गवर्नमेंट का आर्मी ऑफिसर, ठीक है, जो कि कमांडर से अपर रैंक का होगा या फिर कमांडर खुद होंगे, वो अगर लोकल एरिया में अगर लिख करके रिटर्न रिक्वेस्ट करते हैं तो उनको अलाउ कर दिया जाएगा कि वो एक पर्टिकुलर रीजन को या पर्टिकुलर क्षेत्र को अपने अंडर में लें और उसको स्ट्रेटेजिक एरिया डिक्लेयर कर दिया जाए और वहाँ पर आर्मी पर्सनल्स को ट्रेनिंग दिलाई जा सके। समझ गए। इसी के अलावा आप देखोगे और भी इंपॉर्टेंट लॉज हैं जिनको रिपील किया गया, जैसे कि J and K alienation of land act 1938, ये बिल्कुल स्क्रैप कर दिया गया है। Big landed estate abolition act 1950, इसको भी हटा दिया गया है। कहने का मतलब अब ये परमानेंट रेजिडेंट सर्टिफिकेट, ये सारी की सारी चीज़ें कोलैप्स हो गई हैं, अब वहाँ पर ऐसा कुछ प्रोविज़न नहीं है। फिर बात आ जाती है एग्रीकल्चर लैंड की। तो एग्रीकल्चर लैंड के लिए तो सिंपल सा काम किया गया है। देखो पहली चीज़ तो ये जे एंड के जो लैंड रेवेन्यू एक्ट 1996 है उसमें जो नया अमेंडमेंट लाया गया है तो एक सेक्शन 133 ए डाल दिया गया। उसमें सीधा सा क्या गया है कि जो लैंड एग्रीकल्चर पर्पसेज के लिए यूज हुई है आप उसको नॉन एग्रीकल्चरल पर्पसेज के लिए यूज़ नहीं कर सकते, और अगर आप एग्रीकल्चर लैंड को नॉन एग्रीकल्चर में कन्वर्ट करना चाहते हो तो आपको प्रीस्क्राइब्ड अमाउंट पे करना पड़ेगा और जो बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट होगा वो फाइनलाइज करेगा कि कितना चार्ज लगेगा और क्या प्रोसेस होगा कन्वर्ट करने का। ठीक है, तो कहने का मतलब अगर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर की परमिशन ले ली जाती है ना तो कन्वर्जन फी दो और फिर उसके बेसिस में एग्रीकल्चर लैंड को नॉन एग्रीकल्चर यूसेज के लिए आप यूज़ कर सकते हो। समझ गए। तो इस तरीके से वो नॉर्मल जो लॉ एक्ट लॉज जो अप्लाई होता है ना स्टेट लेवल पे, उस तरीके से, जैसे राजस्थान की बात करूं तो राजस्थान में भी इसी का प्रोसेस होता है कि किस तरीके से एग्रीकल्चर लैंड को नॉन एग्रीकल्चर में कन्वर्ट कराना है तो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर से आपको परमिशन लेनी होती है, पूरी मशीनरी होती है, जो रेवेन्यू बोर्ड ऑफ राजस्थान है अजमेर में लोकेटेड, तो वो लोग बताते हैं। ठीक है, तो वो ही चीज़ कहीं ना कहीं वहाँ पर अब अप्लाई हो जाएगी कि रेवेन्यू बोर्ड से उनको, रेवेन्यू डिपार्टमेंट से उनको एस्टिमेशन लेना पड़ेगा और फिर उसके बेसिस पे वो कन्वर्जन करा सकते हैं। लैंड जो कि एग्रीकल्चर प्रैक्टिस के लिए यूज़ होती थी वो नॉन एग्रीकल्चर प्रैक्टिस के लिए अगर आप यूज़ करते हो। फिर बात आ जाती है कि ये जो चेंजेस किए गए हैं अभी क्यों, इसकी वजह मैंने आपको पहले बता दी, क्योंकि अब जम्मू कश्मीर के पास में स्टेटस जो है स्पेशल स्टेट, स्टेट का नहीं है और जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के बेसिस के ऊपर ये चेंजेस लाए गए हैं। ठीक है, बाकी प्रॉब्लम कहाँ, ऑब्जेक्शन क्या हो रहा है, देखो जी सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि डेमोग्राफिक चेंजेस ना आ जाए, क्योंकि मुस्लिम मेजोरिटी एक यूनियन टेरिटरी है जम्मू एंड कश्मीर अभी करंटली देखे तो, तो अगर put, put up for sale या फिर आउटसाइडर्स अगर आते हैं तो उनको कहीं ना कहीं थोड़ा डर है। और आपको पता होना चाहिए कि गुपकर डिक्लेरेशन, गुपकर डिक्लेरेशन में जैसे कि पीडीपी हो गई, उसकी लीडर महबूबा मुफ्ती हो गई, या फिर नेशनल कॉन्फ्रेंस हो गई, या फिर लोकल जो पहले already Jammu and Kashmir state, state जब था तो उस टाइम पे जो रूलिंग पार्टीज हुआ करती थी या मेन लीडिंग पार्टीज हुआ करती थी, उन्होंने साथ में कोलैबोरेशन किया है कि हम फिर से स्टेट को री एक तरीके से मतलब री उसी स्टेज पे वापस लेकर के चले जाएंगे जम्मू एंड कश्मीर को जिस स्टेज पे 5 अगस्त 2019 से पहले था। ठीक है, स्टेटहुड दिला दी जाएगी, उसके लिए कोशिश की जा रही है गुपकर डिक्लेरेशन के बेसिस पे। बट वही चीज़ है, आपको पता है वहाँ पर डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के इलेक्शंस होंगे तो उसमें इन गुपकर पार्टीज़ ने पार्टिसिपेट करने की कोशिश भी की है। उसके बारे में एक आर्टिकल ऑलरेडी हम डिस्कस भी कर चुके हैं एडिटोरियल पेज पे। तो इसके साथ में हमारा डिस्कशन यहीं खत्म होता है। ये thank you very much for watching this video और happy Diwali in advance. Thank you.